इस वीडियो में हम बात करेंगे Chalukya dyansty के बारे में। अब देखिए Chalukya dyansty जो है उसमें मेनली फोकस तो देखिए हम ईस्टर्न और वेस्टर्न चालुक्य के ऊपर करेंगे, लेकिन आपको मैं बादामी ऑफ चालुक्य के बारे में भी यहाँ पे बताऊंगा। तो ये लेक्चर को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तीन पार्ट कौन से? तो देखिए तीन पार्ट ऐसे हो गए कि पहला हम करेंगे ये इसमें बादामी ऑफ चालुक्य, फिर करेंगे ईस्टर्न चालुक्य, फिर करेंगे वेस्टर्न चालुक्य। तीन पार्ट बनाने का ये मतलब है कि ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो देखिए आपको यहाँ पे मैं एक इसके बारे में फैक्ट बताता हूँ, आपको कभी ये भूलेगा नहीं। हम बात करते हैं Chalukya dyansty के बारे में। आप जब भी कोई भी लेक्चर देखें या जब भी कोई चीज़ पढ़ें, आपको एक ही चीज़ याद होनी चाहिए कि वो, वो जो डायनेस्टी है उसके पहले वाला शासक या उसके पहले वाले डायनेस्टी कौन सी थी। अब देखिए जैसे ही Chalukya dyansty है, इससे पहले जो थे वो कौन था? कदम्ब वंश। कदम्ब वंश जो था इससे पहले था। और Chalukya dyansty जब ख़त्म हो जाती है उसके बाद में कौन आए थे? उसके बाद में आए थे राष्ट्रकूट। ठीक है, राष्ट्रकूट यानी कि Chalukya dyansty से पहले कौन थे? कदम्ब, और Chalukya dyansty के बाद कौन आए थे? राष्ट्रकूट। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं इसकी Chalukya dyansty के बारे में। तो उससे पहले आप ये देखिए, एक बार ये मैप भी देख लीजिए, ये मैप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस एरिया में Chalukya dyansty जो थी इनका कब्जा था। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, तो आपको ये अच्छे से करना है ताकि आपका पहली ही बार में नेट क्वालिफाई हो जाए। अगर आप किसी और एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे हैं तभी आपके ये बहुत काम आने वाला है। देखिए थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए Chalukya dyansty की अगर हम बात करें यहाँ पे Chalukya dyansty के बारे में, the findings are significant since there are no clear details available of the places where Chalukyan rulers lived. अभी देखिए ऐसा है कि अगर हम Chalukya dyansty के बारे में बात करें तो हमें कुछ भी क्लियर डिटेल यहाँ पे नहीं मिलती। हम ऐसे देखिए क्लियर डिटेल हमें यहाँ पे नहीं मिलती चालुक्य के बारे में कि कहाँ पे जो चालुक्य शासक रहते थे, कि उसके बारे में कुछ भी देखिए स्पष्ट नहीं है, कुछ भी यहाँ पे आ, हम कहते हैं ना कुछ भी स्पष्ट नहीं है यहाँ पे, कुछ भी क्लियर नहीं है, कुछ भी क्लियर डिटेल नहीं है कि कहाँ पे जो चालुक्य रूलर रहते थे। Neither they have left behind documents nor evidence of their graves. It is believed that they wanted their dead to remain a secret and built their graves in a discreet manner. अब देखिए ऐसा हो सकता है कि उन्होंने देखिए पहली बात तो उनका कोई क्लियर नहीं था कि वो कहाँ पे रहते थे, कहाँ से आए, कहाँ पे रहते थे, वो कहाँ थे। तो उसके बारे में देखिए उन्होंने कोई भी अपना डॉक्यूमेंट जो था वो पीछे नहीं छोड़ा, ना ही कोई एविडेंस छोड़ा है, ठीक है। यानी कि कहते हैं ना ग्रेव का, यानी कि कब्रों का कोई भी यहाँ पे उन्होंने एविडेंस नहीं छोड़ा, ना ही कोई डॉक्यूमेंट छोड़ा है जिससे पता लगाया जा सके कि वो एक्चुअली कहाँ पे रहते थे। जैसे आप देखिए कि मेडिवल हिस्ट्री में अगर हम बात करेंगे आगे जाके, आप देखिए कि वहाँ पे आपको मुग़लों की कब्रें मिल जाएंगी, तो पता चल जाएगा ना कि यहाँ पे मुग़ल की कब्र थी। लेकिन देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर हम Chalukya dyansty के बारे में बात करें, यहाँ पे ना तो उनकी कोई कब्र है, ना ही कोई उनका कुछ सबूत है। ऐसा माना जाता है कि वो शायद इसमें विश्वास रखते होंगे, वो इसमें बिलीव रखते होंगे कि जो उनकी मृत्यु है, जो उनकी डेथ है, उसको गुप्त रखा जाए, यानी कि किसी को बताया ना जाए, कि ताकि उनका जो, जो उनकी डेथ के बाद जो उनकी ग्रेव्स है वो एक शांतिपूर्ण तरीके से, एक डिस्क्रीट मैनर, डिस्क्रीट का हिंदी में मतलब होता है विवेकपूर्ण, एक अच्छे तरीके से उनकी ग्रेव को बनाया जाए। तो हो सकता है इसी कारण से उन्होंने कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं छोड़ा, इस वजह से। तो देखिए ये ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ जो आपको किसी लेक्चर में नहीं मिलेगा। उसके बाद Chalukyan king were famous for building gigantic temples and intricate architecture which built which could be found at places such as Aihole, Badami and Pattadakal. अब देखिए चालुक्य के बारे में बात करें, जो चालुक्यन किंग्स थे, जो राजा थे, वो फेमस थे किसके बारे में? वो फेमस थे, वो प्रसिद्ध थे बिल्डिंग्स, यानी कि जो उन्होंने बिल्डिंग्स बनाई हैं, जैसे जिसमें देखिए मंदिर बनाए हैं उन्होंने, उन्होंने देखिए एक अच्छे आर्किटेक्चर बनाए हैं, ठीक है, यानी कि उन्होंने मंदिर बनाए हैं, उन्होंने एक अच्छे आर्किटेक्चर बनाए हैं। वो कहाँ पे बनाए हैं देखिए, जैसे ऐहोल है, बदामी है, पटाकल है, ये सारे जो कर्नाटक के एरिया है, तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिलते हैं। ये किन्होंने बनाए हैं? ये बनाए हैं चालुक्य ने। तो इनसे यही पता चलता है कि जो चालुक्यन किंग्स थे उन्होंने ये यहाँ पे बिल्डिंग्स बनाई हैं, टेम्पल बनाए हैं ऐहोल, बदामी, पटाकल में। तो देखिए अब बात करते हैं फैक्ट्स के बारे में। अब देखिए फैक्ट क्या है यहाँ पे, देखिए the Chalukyan ruler ruled part of southern and central India between six century and the twelfth century. अब देखिए बात करें यहाँ पे कि जो चालुक्यन जो शासक थे, जो चालुक्यन जो राजा थे, उनका जो टाइम पीरियड था वो था सिक्स सेंचुरी से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में। इनका शासन कहाँ पे था? देखिए सदर्न एंड सेंट्रल इंडिया में, यानी कि दक्षिण भारत से मध्यकाल, जो मध्य भारत था वहाँ तक, ठीक है, दक्षिण भारत से मध्य भारत यानी कि सदर्न एंड सेंट्रल इंडिया पे इन्होंने राज किया था। कब से कब तक किया था? इन्होंने किया था सिक्स सेंचुरी से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में। ये, ये तीन पार्ट में बटे हुए हैं। तो देखिए Chalukya dyansty तीन पार्ट में है, बादामी चालुक्य, ईस्टर्न चालुक्य जिन्हें हम चालुक्य वेंगी भी कहते हैं, वेस्टर्न चालुक्य जिन्हें हम चालुक्य ऑफ कल्याणी भी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आपको यहाँ पे मैं छोटा सा ये भी इंट्रोडक्शन देता हूँ। जो देखिए बादामी चालुक्य थे, इनके फाउंडर कौन थे? इनके फाउंडर थे पुलकेशिन, पुलकेशिन वन। ठीक है, ये बादामी बादामी आप चालुक्य के जो थे पुलकेशिन वन। और देखिए जो चालुक्य ईस्टर्न चालुक्य हैं, चालुक्य वेंगी, इनके थे कुब्जा विष्णुवर्धन। ठीक है, कुब्जा विष्णुवर्धन, ये आगे जाके आएगा, फिर भी आपको यहाँ पे मैं इसमें बता रहा हूँ। और देखिए जो वेस्टर्न चालुक्य हैं यानी कि चालुक्य ऑफ कल्याणी, इनके हैं तैलप। ठीक है, तैलप टू, ये किनके हैं? ये हैं वेस्टर्न चालुक्य के। यानी कि अगर हम देखा जाए तो बादामी चालुक्य के हैं पुलकेशिन वन, ईस्टर्न चालुक्य इनकी चालुक्य के वेंगी के हैं कुब्जा विष्णुवर्धन, और वेस्टर्न चालुक्य के हैं चालुक्य ऑफ कल्याणी। तो देखिए इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो आपको मैंने ये फैक्ट बता दिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप UGC NET के अलावा कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं तब भी आपके बहुत काम आएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं बादामी चालुक्य के बारे में। तो देखिए बादामी चालुक्य के बारे में हम बात करते हैं यहाँ पे। देखिए the earliest Chalukya with their capital at Badami in Karnataka. अब देखिए सबसे पहले जो चालुक्य थे इनकी जो कैपिटल थी वो थी बादामी, जिन्हें आज वतापी कहा जाता है। ये कहाँ पे थी? कर्नाटका में। आपको स्टेट याद होना चाहिए कहाँ पे है, ये कर्नाटका में थे। They ruled from mid six century and decline after death of their greatest king Pulakeshin two in six forty two AD. आप देखिए कि इन्होंने जो शासन किया था, जो उनका राजपाट था वो था मिड सिक्स सेंचुरी में, और ये डिक्लाइन यानी कि इनका पतन हो गया था जो इनके जो महान राजा थे, ग्रेटेस्ट किंग थे पुलकेशिन टू के बाद। जब पुलकेशिन टू की सिक्स फोर्टी टू में डेथ हो जाती है, उसके बाद देखिए इनका डिक्लाइन होना शुरू हो गया। देखिए ऐसा माना जाता है कि जैसे राजा अशोक थे, जब राजा अशोक की डेथ होगी वो कितने पावरफुल राजा थे, उनके बाद देखिए कि जो मौर्य वंश था वो डिक्लाइन पे आ गया। आगे वाले राजा इतने बढ़िया रहे नहीं, जिनका फ़ायदा उठाते हुए तो दूसरे शासन राजा ने उनके ऊपर कब्जा कर लिया। ठीक है, तो आपको पता है जैसे पुष्यमित्र शुंग ने उसकी हत्या कर दी थी बृहदत्त की। ठीक है, तो खैर हम आते हैं फिर अपने टॉपिक पे, बादामी चालुक्य पे। तो देखिए पुलकेशिन टू की जब डेथ हो जाती है उसके बाद ये डिक्लाइन पे आ जाता है। आप देखिए यहाँ पे यहाँ पे मैंने बना रखा है कि देखिए ये अहोल में है। ठीक है, ये अहोल जो जगह है कर्नाटका में, ये बादामी चालुक्य के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। सो यह उनका ये मंदिर है, आप ये ऐसे अच्छे से देख सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया तरीके से लग रहा है ये। तो देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं हम बादामी चालुक्य के राजाओं के बारे में। यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं बात बता दूं कि जो बादामी चालुक्य थे इनका जो शासनकाल था, जो टाइम पीरियड था, वो वो था 543 से 757, ये 57 है, ठीक है। यानी कि 543 ईस्वी से सात सौ सत्तावन ईस्वी तक इनका जो टाइम पीरियड था बादामी ऑफ चालुक्य का। अब देखिए इनके राजाओं के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए इनके जो राजा थे, जो इनके जो फाउंडर थे वो थे पुलकेशिन वन। इनका जो टाइम पीरियड था वो कब से कब तक था, वो था 543 से 566 तक। तो देखिए कंट्रीब्यूशन क्या था, ये फाउंडर थे डायनेस्टी के, यानी कि इन्होंने जो बादामी चालुक्य थी उसकी नींव रखी थी। उसके बाद देखिए build major Hindu temple in Aihole. Aihole में देखिए उन्होंने हिंदू टेम्पल्स यानी कि जो हिंदू धर्म के मंदिर बनाए थे, और साथ में देखिए बादामी पटाकल रीजन में इन्होंने हिंदू मंदिर बनवाए थे। तो क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि ऐहोल में या बादामी में या पटाकल रीजन में किस राजा ने मंदिर बनवाए थे, वो थे पुलकेशिन वन। ये किससे संबंधित थे पुलकेशिन वन? ये चालुक्यन वंश थे, वंश के राजा थे। उसके बाद देखिए refer to as as Satyashraya Vallabh and Dharma Maharaj in inscription. अब देखिए जो इंस्क्रिप्शन है, जो शिलालेख हैं, उसमें पुलकेशिन वन को सत्यश्रया वल्लभ और धर्म महाराज कहा गया है। तो क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि सत्यश्रया जो है वो किसे कहा गया है इंस्क्रिप्शन में? पुलकेशिन वन। वल्लभ किसे कहा गया है? पुलकेशिन वन। और धर्म महाराज, ये क्वेश्चन आ सकता है, धर्म महाराज के रूप में किसे संदर्भित किया गया है या किसे कहा गया है, किसे रेफर किया गया है, तो वो है पुलकेशिन वन। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे मैं एक और जानकारी दे देता हूँ। देखिए जो जय सिम्हा है वो चालुक्य ऑफ बादामी के फाउंडर माने जाते हैं, यानी कि बादामी चालुक्य के जो फाउंडर थे वो जय सिम्हा थे। जय सिम्हा पहले राजा थे चालुक्य ऑफ बादामी के। लेकिन यहाँ पे हमने पुलकेशिन वन की बात क्यों की है कि वो इसके फाउंडर थे? पुलकेशिन वन इसके ट्रू फाउंडर थे, ट्रू फाउंडर। ट्रू फाउंडर का मतलब होता है कि जो राजा अपने राज्य को और आगे अपने जो किंगडम है उसे बहुत ज़्यादा बढ़ा दे, उसे कहते हैं ट्रू फाउंडर। ठीक है, एक होता है फाउंडर, एक होता है ट्रू फाउंडर। जयसिम्हा जो है इसके वो पहले राजा थे और जिसके ट्रू फाउंडर कौन है वो है पुलकेशिन वन। तो मान लीजिए एग्जाम में आपको क्वेश्चन आ जाता है, बताइए कि बादामी और चालुक्य के जो पहले राजा कौन थे, तो वहाँ पे अगर आपको पुलकेशिन वन है तो आप पुलकेशिन वन के ऊपर टिक करिए, लेकिन अगर आपको वहाँ पे पुलकेशिन वन नहीं दिया हुआ, जयसिम्हा लिखा है, तो वहाँ पे आपको जयसिम्हा के ऊपर टिक करना है। तो नेक्स्ट है कीर्ति वर्मन वन। देखिए कीर्ति वर्मन वर्मन जो वन है तो ये अगले शासक हैं, ये पुलकेशिन वन के बेटे हैं। इनका जो टाइम पीरियड है वो है फाइव सिक्सटी सिक्स से five ninety seven. He consolidate the newly founded Chalukya kingdom through the subjection of the Kadambas, the Nalas of Nalvadi, the Alupas of South Kanara and the Maurya chief of Konkan. अब देखिए जो कीर्ति वर्मन वन जो राजा आते हैं, पहली बात तो पुलकेशिन वन के बेटे हैं। उनके बाद देखिए कि इन्होंने जो अपनी किंगडम है, यानी कि जो चालुक्य किंगडम है, उनको इन्होंने कंसोलिडेट किया। ठीक है, इन्होंने उनको कंसोलिडेट किया। कैसे कंसोलिडेट किया? देखिए जो नलवड़ी, जो नलवड़ी के जो नल है, उसके बाद जो दक्षिणी, दक्षिणी जो कन्नड़ा है उसके जो अलूप है, और कोंकण के जो देखिए जो मौर्य हैं, यहाँ पे कोंकण के जो मौर्य हैं, तो देखिए उनके जो चीफ हैं, ठीक है, यानी कि जो कोंकण के जो मौर्य हैं उनकी जो चीफ है, उनके द्वारा इन्होंने क्या किया, चालुक्य राजा को, यानी चालुक्य साम्राज्य को, यानी कि चालुक्य डायनेस्टी को क्या किया, कंसोलिडेट किया। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इन्होंने अपने राज्य को, अपनी स्टेट को, अपने चालुक्य किंगडम को इन्होंने कंसोलिडेट किया। किनकी हेल्प से किया, यह मैं आपको बता चुका हूँ। ठीक है, कदम से, नल से, और जो अलूप है उनसे, और जो मौर्य जो है चीफ हैं कोंकण के उनसे। सो उसके बाद देखिए नेक्स्ट है मंगलेश। इनका टाइम पीरियड आता है 597 से 609 में। अब देखिए जो मंगलेश हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि ruled as regent as the heir to the throne. अब देखिए जो मंगलेश हैं वो सिंहासन के, यानी कि जो इनका जो देखिए जो सिंहासन है, जो थ्रोन है, उसके उत्तराधिकारी के रूप में इन्होंने शासन किया। यानी कि देखिए कीर्तिवर्मन वन के बाद कौन से राजा आते हैं, मंगलेश। तो सीधे ही मतलब है कीर्तिवर्मन वन के बाद जो राजा आते हैं वो आते हैं मंगलेश। उसके बाद देखिए assume the title of Aruna Parakram, रान रण विक्रम और परम भगत। तो देखिए and excavated the Vaishnav Vaishnava temple of Badami. अब देखिए जो ये उपाधियां हैं, जो टाइटल है, उर्णा पराक्रम, राणा विक्रम और परम भगत, तो ये उपाधियां किनको मिली थी? ये मिली थी मंगलेश को, जो बादामी चालुक्य के राजा थे। अब देखिए इन्होंने बादामी में वैष्णव मंदिर की खुदाई करवाई थी। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, आपको देखिए एग्जाम में आ सकता है। बताइए कि जो उर्णा पराक्रम है, जो राणा विक्रम है, जो परम भगत है, इन तीनों में से कोई भी एक क्वेश्चन पूछ सकता है या तीनों इकट्ठे पूछ सकते हैं। बताइए कि इसकी उपाधि जो है वो किसे मिली हुई है? तो आप याद रखिएगा बादामी के जो राजा है मंगलेश को। ठीक है फ्रेंड्स, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आपको जो भी इस लेक्चर में करा रहा हूँ, डायरेक्ट क्वेश्चन बनने के यहाँ पे हंड्रेड परसेंट चांसेस है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, या आपको एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछ रहे थे घुमा के बताइए कि उर्णा जो पराक्रम, राणा विक्रम, परम भगत की जो उपाधि है वो पुलकेशन वन को दी हुई है, बताइए सही है कि गलत है। स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन होते हैं ना ऐसे, तो वहाँ पे आपको याद रखना है कि उसे उपाधि वो नहीं मिली है, ये उपाधि मिली है मंगलेश को। नेक्स्ट चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट करते हैं। देखिए मंगलेश तो हम कर ही चुके हैं। उसके बाद बारी आती है पुलकेशन टू की। तो देखिए पुलकेशन टू वही हैं जो कुब्जा विष्णुवर्धन के भाई हैं, जिन्होंने कुब्जा विष्णुवर्धन को क्या किया था, उन्होंने ईस्टर्न चालुक्य यानी कि जो वेंकी का चालुक्य है उनको सौंपा था एज ए वाइसराय। ठीक है फ्रेंड्स, तो पुलकेशन टू का जो टाइम पीरियड है वो है 609 से 642। He was the first ruler in South India to issue gold coinage. अब देखिए ये पुलकेशन टू ये पहले ऐसे राजा हैं जिन्होंने सोने का सिक्का जारी किया था कहाँ पे, दक्षिण भारत में, यानी कि साउथ इंडिया में। तो क्वेश्चन देखिए एग्जाम में कैसे बनेगा, क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में, बताइए कि साउथ इंडिया में पहली बार सोने का सिक्का जारी करने वाले उस राजा का नाम बताइए, यानी कि वो कौन से राजा हैं जिन्होंने दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में पहली बार सोने का सिक्का जारी किया था, वो है पुलकेशन टू। आपको एग्जाम में वैसे ही क्वेश्चन आएंगे। आप देखिए जब भी एग्जाम में हम बैठते हैं ना, तो आप जब क्वेश्चन करते हैं आपके मन में एक ही डाउट रहता है कि हमने ये पढ़ा ही नहीं है, ये बाहर से आएगा। बाहर से कभी कुछ नहीं आएगा, बस आपको फोकस करना है टॉपिक के ऊपर, वो कहाँ से क्वेश्चन पूछ लेगा किसी को नहीं पता।
His childhood name was Ereya and ascended the Chalukya throne as Pulakeshin two. अब देखिए उनके बचपन का नाम क्या था, एरिया नाम था, ठीक है। बचपन का उनके क्या नाम था, एरिया नाम था, E R E Y A, तो एरिया नाम था। जब ये राजा, जब ये सिंहासन पे, यानी कि जब ये अपने राज सिंहासन में थ्रोन पे बैठते हैं तो इनका नाम बनता है पुलकेशिन टू, ठीक है, Pulakeshin two. Assume the title Chalukya Parameshwar. अब देखिए चालुक्य परमेश्वर की उपाधि भी इन्हें दी गई है। देखिए जहाँ पे जितने भी राजा के नाम आ रहे हैं आप उनकी उपाधि को अच्छे से कर लीजिए, कहीं पे लिख लीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे, आपको वो कंफ्यूज कर देंगे बिल्कुल ही। आप देखिए इतने राजाओं के नाम हैं, हमें आगे जाके देखिए ईस्टर्न चालुक्य के राजा के नाम भी पढ़ने हैं, वेस्टर्न के पढ़ने हैं, हाँ भाई हम बादामी के पढ़ रहे हैं, तो इनके नाम इनकी उपाधियाँ मिक्स ना हो जाए, इसलिए आप इसे अच्छे से करिए। चालुक्य परमेश्वर की उपाधि जो है वो किसे मिली है, वो मिली है पुलकेशिन टू को। ये देखिए सिंपल सा इसे लॉजिक आप याद कर सकते हैं, पी से परमेश्वर और पी से पुलकेशिन, तो आप इसे अच्छे से याद कर सकते हैं, क्योंकि देखिए पी से परमेश्वर, पी से पुलकेशिन, तो ये किसे मिली, पुलकेशिन टू को। उसके बाद देखिए विक्रमादित्य, विक्रमादित्य का टाइम पीरियड आता है सिक्स सिक्स डबल फाइव से सिक्स एट ज़ीरो, यानी कि छः सौ पचपन से छः सौ अस्सी। देखिए हमारे जो भारतीय इतिहास है, यानी कि जो इंडियन हिस्ट्री है, उसमें चौदह तरह के विक्रमादित्य राजा हुए हैं। विक्रमादित्य क्या है, एक ये तो देखिए राजा के यहाँ पे नाम बताए जाते हैं, लेकिन विक्रमादित्य क्या थी, एक उपाधि दी जाती थी, यानी कि हमारे भारतीय इतिहास में चौदह तरह के विक्रमादित्य राजा है। ये एक्स्ट्रा नॉलेज मैं आपको दे रहा हूँ। तो देखिए इनका नाम था विक्रमादित्य वन। विक्रमादित्य जो वन थे उनका टाइम पीरियड था, आपको बता चुका हूँ। He restored he restored order in the fractured kingdom and made Vatapi as capital. अब देखिए जो विक्रमादित्य जो वन थे, उन्होंने देखिए कि उसने खंडित राज्य में व्यवस्था बहाल की। खंडित राज्य मतलब कि यहाँ पे देखिए रिस्टोर्ड ऑर्डर क्या है, फ्रैक्चर्ड किंगडम क्या होती है, एक ऐसा राज्य जिसकी जो आ, कहते हैं ना जिसकी व्यवस्था या जिसका जो स्ट्रक्चर था या जिसका जो पहले वाला हाल नहीं रहा था। यानी कि देखिए इन्होंने पहली बार तो क्या किया विक्रमादित्य ने, वतापी को, जिन्हें आज का बादामी कहते हैं, उन्हें अपनी राजधानी बनाया। तो क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि चालुक्य वंश के किस राजा ने जो बादामी है उसे अपनी राजधानी बनाया था, वो थे विक्रमादित्य वन। तो उन्होंने देखिए पहले वाली जो व्यवस्था थी यहाँ पे कर दी थी, पहले वाला जैसे फ्रैक्चर्ड जो किंगडम था उसे फिर से रिस्टोर किया, जैसे पहले राज होता था पहले ही था। देखिए टाइम पीरियड के हिसाब से क्या होता है, कुछ कमियां आ जाती हैं, तो उन्हीं कमियों को इन्होंने पूरा किया था।
अभी देखिए उसके बाद आते हैं विनय आदित्य, इनका टाइम पीरियड है सिक्स एटी से सिक्स नाइन्टी सिक्स के बीच में। तो देखिए his reign was marked by general peace and harmony. अब देखिए जो विनयादित्य हैं इनके टाइम पीरियड में आप देखिए जो इनका टाइम पीरियड था उसमें शांति थी और हार्मनी थी, यानी कि सद्भाव और शांति थी। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या था, कुछ भी यहाँ पे लड़ाई झगड़ा नहीं था, कोई कुछ नहीं था, यहाँ पे बिल्कुल उन्होंने शांति बना के रखी हुई थी। उसके बाद ही जूम द टाइटल युद्धमला, उसके बाद सह सहस्त्र शिखा सतशिरा की उपाधि धारण की। तो देखिए ये सतशिरा की उपाधि पहले भी आ चुकी है तो इन्हें भी मिली है। तो देखिए युद्ध मिला हो गया, युद्ध मिला, सहस्त्रिका और सतशिरा की जो उपाधि है वो मिली है विनय विनय आदित्य को। नेक्स्ट है विजयादित्य, यह है सिक्स नाइन्टी सिक्स से सेवन थर्टी थ्री के बीच में। देखिए his reign was marked by general peace and harmony. अब देखिए इनके टाइम पीरियड में भी ऐसा था, इनका जो टाइम पीरियड था, जो इनका शासनकाल था, उसके टाइम पीरियड में भी क्या था, यहाँ पे शांति बनी हुई थी। उसके बाद देखिए विक्रमादित्य टू, ये है सेवन थर्टी थ्री से सेवन फोर्टी सिक्स के बीच में। फेमस विरूपाक्षा टेम्पल, जिन्हें Lokeshwara temple and Mallikarjun temple was build during his reign. यानी कि देखिए इनके शासनकाल के दौरान क्या था, जो फेमस विरूपाक्षा मंदिर है जिसे लोकेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, और मल्लिकार्जुन जो मंदिर है वो इनके टाइम पीरियड में बना था। क्वेश्चन आ सकता बताइए कि इसकी स्थापना इसे किसने बनवाया था, तो वो थे विक्रमादित्य टू। नेक्स्ट है कीर्तिवर्मन टू। देखिए आपको मैं यहाँ पे एक बात बता देता हूँ, आपने हमेशा देखा होगा कि राजाओं के नाम के आगे वन टू लिखा होता है। तो ऐसा नहीं था कि जब कोई भी राजा होता था वो अपने बेटे का नाम टू रख देता था, थ्री रख देता था, ऐसा कुछ नहीं था। ये हिस्टोरियन जो है, जो हमारे इतिहासकार हैं, उन्होंने हमारी सहूलियत के लिए कि हमें कहीं पे भी कुछ भी कन्फ्यूज़न ना हो, तभी उन्होंने यहाँ पे वन टू थ्री डाला हुआ है। अब मान लीजिए वो वन टू थ्री डाला ही ना, हमने विक्रमादित्य ऊपर भी पढ़ा था, यहाँ पे भी पढ़ा है, तो हमें यहाँ पे कन्फ्यूज़न हो जाएगी। तो इसलिए हिस्टोरियन ने यहाँ पे क्या है वो वन टू डाल देते हैं साथ में। ठीक है फ्रेंड्स, तो वैसे मैं इसको हर वीडियो में मैं बताता ही हूँ, तो अगर आपको नहीं पता तो आप ये समझ सकते हैं।
नेक्स्ट है कीर्तिवर्मन टू। कीर्तिवर्मन टू का देखिए जो टाइम पीरियड है वो है 746 से 753 के बीच में। आल्सो नोन एज रहप्पा। देखिए इन्हें रहप्पा के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है बताइए कि रहप्पा के नाम से किसे जानते हैं? कीर्तिवर्मन टू को। He was the last king of Badami dynasty. देखिए फर्स्ट किंग तो हमेशा पूछते हैं, लास्ट किंग भी पूछना चाहिए, वो पूछते ही हैं। तो लास्ट किंग कौन थे? कीर्तिवर्मन टू। तो पहले राजा देखिए कौन थे, यहाँ पे हमने देखिए यहाँ पे पढ़ा है कि जो पहले राजा थे वो थे यहाँ पे पुलकेशिन वन, लेकिन जो पहले राजा थे सबसे पहले वो थे जयसिम्हा। ठीक है, जयसिम्हा कौन थे? बादामी के, बादामी चालुक्य के पहले राजा। और ट्रू फाउंडर कौन थे? ट्रू फाउंडर थे यहाँ पे पुलकेशिन वन। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमारा बादामी ऑफ चालुक्य जो है वो ख़त्म होता है।
सो, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे ईस्टर्न चालुक्य के बारे में, इसे देखना मत भूलिए। सो फ्रेंड्स, मिलते अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।